डोस्तों तुम्हें पता है बिचले वेकेशन में हमारा पूरा परिवार मत्सूटा के मौंटन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाई धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राईज और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्रूम के दिशिस थे मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्रूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनके खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत साले पैसे लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जाना सब की किसमत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है पर सीनियों की बड़ी बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस चका कभी नहीं गया देखो मजाग मत करो मैं वहाँ गया तो मैं जरूर सबसे बड़ी मच्छी पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नो बिता मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मच्छी पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तोर पर उस मच्छी का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनौती दी है अरे वो डिंगे मारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहूं तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूँ समझे? पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब गोरे मोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती कैसे थी? डाद, यह नजदी की एक पिशपॉंड है? ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नॉबीता बड़ी मचलीया सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा, मेरे पास जील और नदी तोनों है डाद क्या? सच मे? जड़ा एक मिनच रुकिए, मैं आपको अभी दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज, माउंटें स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो? अभी बताता हूँ दाद स्ट्रीच को ओन करते ही पानी का सरक्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़पूंगा कुछ इंस्टेंट हैचिंग मिनियेचर फेशेक्स जो कुछी देर में हैच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाद अब आप भी तयार हो जाएंगे अब जिल्दी कीजिए डाद पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या जरूरूत है अब आप अपने जूते पहन लीजिए आप तयार है स्मॉल लाइट समझ गया तुमने डाद को चोटा कर दिया दा कि वो मिनियेचर मौंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो ये सब का है मैं तो भीग गया हूँ मुझे ज़रा आराम से नीचे उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी पर यहां तो अरे ओओ ओओ फेट सारी मचलिया है तुमने देखा डाद कितने खुश है जोरी मौन तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे है ना सीरीज के बारे में ओ हा नो बिता कैस का मतलब यह है कि अलग-अलग तरह के बाहार होते है तुमने सही कहा अच्छा कैस तरह की बताव ना डोरी मौन रॉक लाइंबिंग प्रैक्टिस के लिए रॉकी माउंटेन होते है स्कींग तो बर्व के स्लोग पर की जाती है और हाइकिंग के लिए बच्चे माउंटेन्स पर जाते है सर्वाइवल स्किल्स के लिए भी माउंटेन्स होते है और कई तरह के mountains होते हैं सुनो डो रीमॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या कोई mushroom का mountain भी होता है? हाँ, होता है सच में? कहा तुम हो, मुझे देखना है नोबिता, रूग जो, मैं उसे पार निकाता हूँ रूग जो, आर्का मर्क्सू mountain यहाँ तुमें mushrooms मिलेंगे ये, अब तुम क्या करोगी? अच्छा सुनो नोबिता, मैं तुमें बताता हूँ पहले मुझे mushroom के बीच बिखेडने होंगे, इस तरहां और फिर, हमारी special sunday farming set से हमारे पास कुछ खास चीज है miniature sun launcher और एक tube में बादल तुम इनके साथ क्या करोगी? थोड़ा सा सब्र करो ये देखो सब तयार है नोबिता, अब हम launch करने वाले है sun अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश और फिर तुम देखने नोबिता तरीब 10 मिन्टों में मश्रूम सुगने शुरू हो जाएंगे जोड़ी मोन, क्या मैं शिजू का और बागी दोस्तों को बुला लाओं? हाँ, जरूर बुला लाओ, नोने ली आता हूँ जरूर लाओंगे ये मश्रूम्स तोड़कर खा सकते हैं, मुझे तो यकीन है नहीं हो रहा नोबिता मैं सच के रहा हूँ आओ, तुम खुद ही देख लो अँआ, ओ, अरे नोबिता देले चलो, मैं चंटा रही हूँ हे नोबिता शिजूका, तुम दोनों कहा जा रहे हो क्या सचमुष नोबिता, मैं भी आना चाहता हूँ हलो आउंटी हलो आउंटी हलो बेटा डोरे बोन हमें बताओ, मश्रूम्स कहा पर है चलो, हम शरू हो जाएं हमें इस माउंटेन पर जाना है अब तुम सब पहन लो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स देखो शिजूका, मुझे कितना बड़ा मश्रूम्स मिला हे नोबिता, देखो यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स है शिजूका, आउँ वहाँ जाकर देखते है अच्छो ठीक है, जोरा में ले रुको तो सही जोल दिया बढ़िया लगता है हमारे यहाँ सारा समान अच्छी वालेगी का होता है यह निजे आपका समान शुक्रिया आईए मैडम, टार क्रोकेट्स थांक्यू मैडम, आज मश्रूम्स बहुत सस्ते विक रहे हैं और बहुत बढ़िया भी हैं आप लेना चाहेंगी आथ हाजार रुपए यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम आप खरीद लो क्यों नहीं यह हैं तो बहुत ही सस्ते पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी चलती हूँ देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है पर मेरा बासकेट तो फुल हो गया है देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे ठीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए अच्छा इडिया है एक दिन मैं तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप न जाऊं पर अगर कीमतें यूँ ही बढ़ती रहीं तो अरे शिजुकार बांकी सब आगे तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्बू क्या ये मश्रूम्स की खुश्बू है ये खुश्बू तो उपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चल कर डिनर की तैयारी कर लिनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं वह मला गया क्या खुश्व हो है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वाँ मज़ा आ गया तुम इकी जल्दी में मत थाओ नो बिता चोड़ो ना यार खाने भी दो ये अभी तयार नहीं हुए जियाद अभी सब्र करो चलो वापस चलते हैं ये चलो चलो ऐसा करते हैं घर चल कर मौम को सप्राइस कर देते हैं चलो ठीक है इने घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मौम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइस के हो जाएंगे अच्छा अँटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जब मंकरिया आ जाना टोडी मौन क्या डाट ने कुई मश्री पकड़ी होगी आओ देखते हैं हे सुनियो हाँ हाई जियान हाई शिजूका तुम दोनों इस वक्ड कहा पर जा रहे हो जरा इन्हे तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स हैं हे बेवकूफ क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते हैं हाँ मतलब ये अच्छी क्वालिटी के हैं हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच्च उटा के माउंटेन से लाए हैं क्यों शिजूका ठीक आहा ना हाँ जियान तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम जलते हैं चाहो तो एक लेलो सुनियो हाँ लकीन नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मच्चिया मैंने पहले कभी नहीं पकड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरे मॉन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डाग, आउ मॉन के लिए भी ले चलते हैं हाँ, अच्छा एडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मॉन डिनर का वक्त हो गया है अरे, पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यो रहे है ये बेखो ये सब क्या है, मुझे तंग मत करो, मैं बहुत बिजी हूँ ये, ये तो ये मश्रूम और मचलिया अरे, ये कैसे हो सकता है मॉन, मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप ठीक है, और मुझे पसंद है स्टींड मश्रूम्स ग्रिल्ड मश्रूम्स और ग्रिल्ड फिश, ठीक है न नहीं, ये नहीं हो सकता ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता ये पिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकला है नहीं नहीं आप एकनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ पिल्कुल